नमस्कार दोस्तों, रोहित है। आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस लेंगे साइंस का। वो क्वेश्चंस क्या होगा और वो क्वेश्चंस क्यों इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। देखो, साइंस का कोई और है ना छोर है, कुछ भी पूछा जा सकता है, पर साइंस में ये इंपॉर्टेंट है कि हम लोग वो Themes को पकड़े जो BPSC पूछता है। अगर तुम BPSC के Themes को पकड़ के अगर काम करोगे और आगे बढ़ोगे और उस Themes के साथ अगर तुमने एनसीईआरटी को प्लग कर लिया तो तुम्हारा काम बहुत आसान हो जाएगा। आज हम कुछ क्वेश्चंस लेंगे और आपको बताएंगे कि आपको कैसे साइंस पढ़ना है। अगर आप इस तरह से साइंस में पढ़ेंगे तो 25 प्लस नंबर लाना बहुत ही आसान है और हम सब्सटेंशिएट अभी आपको करेंगे। कुछ भी अगर हम लोग से संबंधित आपको जानकारी चाहिए होगा तो इस नंबर पे कनेक्ट करना। चलो पहला क्वेश्चन देखो, which of the following statements, इधर दाहिने तरफ हिंदी है, which of the following statements are incorrect, गलत क्या है। जब भी एग्जाम में क्वेश्चन मिले अगर करेक्ट इनकरेक्ट रहे ना तो उसको हाईलाइट कर लेना। बॉइलिंग और इवापोरेशन के बारे में क्वेश्चन है, तो पहला चीज तुम्हें स्पष्ट होना चाहिए कि BPSC बॉइलिंग के बारे में क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। अगर तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस देखोगे तो बॉइलिंग और इवापोरेशन एक थीम है जिस पर BPSC क्वेश्चन पूछता ही है। अगर कोई लड़का ये थीम को नहीं तैयार करके जा रहा है, इसका मतलब कि वो एग्जाम के जो नीड्स हैं, रिक्वायरमेंट है, उसको अच्छे से नहीं कैटर करके जा रहा है। देखो, हमें पहले बॉइलिंग और इवापोरेशन के बारे में चीजें पता होनी चाहिए। बॉइलिंग और इवापोरेशन होता क्या है? पहला बात देखो कि बॉइलिंग के केस में अगर तुम देखोगे ना कि बॉइलिंग क्या होता है, तो बॉइलिंग एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर होगा। इसका मतलब कि बॉइलिंग का एक डेफिनेट टेम्परेचर है कि अगर पानी अगर बॉयल होता है तो पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर बॉयल होता है। इवापोरेशन का कोई डेफिनेट टेम्परेचर नहीं है। Evaporation can happen at 40 degree, 45 degree, 50 degree. Evaporation can happen at any temperature, but boiling can happen at a fixed temperature only. For water it is 100 degree centigrade. दूसरी बात हमें यह पता होना चाहिए कि बॉइलिंग और इवापोरेशन में दूसरा कारण है, अंतर है कि बॉइलिंग एक बल्क फिनोमिना है। मतलब बल्क मतलब ये भी मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है, ये भी मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है, ये भी मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है, मतलब पूरा जो पानी है इस पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व है बॉइलिंग के केस में। क्योंकि when you are supplying the heat from this side और from the stove, the heat is getting transmitted in the different directions through the process of the convection, right? Convection के थ्रू चल रहा है, तो यह एक बल्क फिनोमिनन है, पूरा मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है। But in the case of a evaporation it is a surface phenomena, केवल सरफेस इन्वॉल्व है। कैसे, अभी हम लोग उसको और डिटेल में डिस्कस करेंगे। But it has to be very categorically clear that boiling is bulk phenomena है, इवापोरेशन एक सरफेस फिनोमेना है।
जब तुम पानी बॉइलिंग के केस में देखते हो और इवापोरेशन के केस में देखते हो तो जो भी जहां से इवापोरेशन होता है उसका टेम्परेचर घटता है। जैसे अगर तुम गर्मी में आ रहे हो और तुम पसीना पसीना हो रहे हो तो इवापोरेशन हो रहा है, तुम्हारा बॉइलिंग नहीं हो रहा है। तुम्हारा जब स्वेट इवापोरेट करता है तो जिस सरफेस से इवापोरेट करता है वो लैटेंट हीट को लेके इवापोरेट कर रहा है, तो उसके कारण क्या होता है, वो चीज ठंडा होता है। यूजुअली हम लोग देखते हैं कि जहां पर भी इवापोरेशन हो रहा है उसका टेम्परेचर गिरता है, समझ लो ना। अगर जैसे तुम मटका में अगर तुम पानी को रखते हो बाबू, और मटका से जो पानी ठंडा हो जाता है, that is happening because of what, that is happening because of the evaporation. पानी इवापोरेट कर रहा है तो जो भी चीज से इवापोरेशन होगा देखने को मिलता है कि उसका टेम्परेचर गिरता है। देखो जो एयर कंडीशनिंग है और मटका वगैरह है वो हम लोग एक अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग वगैरह के तुम स्टूडेंट हो तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग से हाय तौबा करना स्टार्ट करेगा, तो उसके लिए देखो एक साइकोमेट्रिक चार्ट होता है। तो साइकोमेट्रिक चार्ट से हम लोग उसको बनाते हैं कि एयर कंडीशनिंग कितना होना चाहिए। जैसे तुम एयर तुम देखो जितना भी एसी रहता है उसका क्यों लिखा रहता है कि इसको आप रन करिए 24 डिग्री सेंटीग्रेड पर और 50% रिलेटिव ह्यूमिडिटी पर। ऐसा क्यों कहता है? हमारा बॉडी सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल 24 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। अगर तुम एग्जैक्ट साइकोमेट्रिक चार्ट की बात करोगे ना तो 24.4 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमारा बॉडी सबसे कंफर्टेबल फील करता है, है ना। तो इसलिए लिखा रहता है 24 डिग्री। और दूसरा कारण है कि एनर्जी भी कम खाता है, पर मुख्य कारण ये है कि हम सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल इस टेम्परेचर पर महसूस करते हैं। हम लोग थोड़ा सा टॉपिक से डिविएट करके, पर आपको पता होना चाहिए था। तो जो मटका है वो भी इवापोरेशन पर काम करता है। जो नेचर है, अगर तुम बॉइलिंग देखोगे तो अभी हम बोले कि बल्क फिनोमेना है। जब हम बल्क फिनोमेना बोलना चाहते हैं तो जो बॉइलिंग होता है तो तुम देखो कि पूरा जोर जोर से होता है, तो बॉइलिंग क्या होता है, विगरस फिनोमेना है। बॉइलिंग क्या है, एक रैपिड फिनोमेना है। इवापोरेशन क्या है, स्लो फिनोमेना है, धीरे धीरे होता है, साइलेंट फिनोमेना है। तो ये सब चीज आपको पता होना चाहिए इवापोरेशन और बॉइलिंग के केस में, नहीं तो दिक्कत होगा। दूसरा एक चीज और ध्यान रखना कि जो तुमको पता होना चाहिए, क्योंकि बॉइलिंग और इवापोरेशन उसका थीम है, अभी तुमको बताते हैं। एक संबंध याद रखना कि pressure is directly proportional to boiling point. इसका मतलब कि अगर तुमने प्रेशर को बढ़ाया तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा। जैसे कि अगर तुम प्रेशर कुकर में तुम देखते हो कि अगर प्रेशर कुकर में तुमने ढक दिया तो तुम जो प्रेशर है उसको क्या कर रहे हो, बढ़ा रहे हो, क्योंकि तुम एयर को एस्केप नहीं करने दे रहे हो। जब प्रेशर तुमने बढ़ाया तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ा, जब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ा तो तुमको ज़्यादा हीट देना पड़ रहा है। तो जो सब्जी तुम 100 डिग्री पर हीट कर रहे थे वो सब्जी 120 डिग्री पर हीट हो रहा है। More heat is being supplied, इसीलिए खाना जल्दी बनता है। देखो प्रेशर कुकर कैसे काम करता है, हमने अपने डिटेल वीडियो में रेजोनेंस में बताया है, यहाँ पे हम नहीं बताना चाहेंगे, but it works on the same principle कि जब तुम प्रेशर को बढ़ाते हो तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। अब बताओ, अगर मानते हैं कि कोई ये चीज़ है, आपने इसमें कुछ इंप्यूरिटीज मिला दिया, मानते हैं कि इसमें पानी था और आपने इसमें इंप्यूरिटीज मिला दिया। जब आप इंप्यूरिटीज मिलाते हैं तो what will be the impact of the impurities on the boiling point. जैसे देखो, मानते हैं कि ये जो इंप्यूरिटी है तो ये भी तो पहले यहाँ पे केवल पानी था, अब आपने इसमें इंप्योरिटीज डाल दिया, अब आपने जब इसमें इंप्योरिटी डाल दिया, आपने जब आपने इंप्योरिटी डाल दिया तो कुछ हीट तो इंप्योरिटी ले लेगा, लेगा ना जी, कुछ हीट इंप्योरिटी। जब इंप्योरिटी लेगा तो you are supplying what, जब आप इंप्योरिटी ऐड कर रहे हैं तो ज़्यादा हीट सप्लाई करने की जरूरत पड़ रही है, क्योंकि मानते हैं कि 10 यूनिट ये हीट ले लिया, 10 यूनिट ये हीट ले लिया, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो याद रखना कि जब भी तुम इंप्योरिटी को ऐड करते हो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। देखो जब भी तुम इंप्योरिटी को ऐड करते हो तो फ्रीजिंग पॉइंट पे क्या होगा, फ्रीजिंग पॉइंट घट जाएगा। क्यों? क्योंकि जहां पर भी इंप्योरिटी रहता है वो एक न्यूक्लिएशन साइट के रूप में काम करता है, और जहां पर न्यूक्लिएशन साइट के रूप में काम करेगा वहां पर आप देखोगे कि कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाएगा, वहां पर कूलिंग स्टार्ट हो जाता है, वहां पर कोगुलेशन स्टार्ट हो जाता है। तो दो तीन चीज़ बहुत स्पष्ट हो गया जो आपको पता होना चाहिए, और ये सब हमने अपने कोर्स में आपको बता रखा है, रिपीटेशन है। पहला याद रखना कि प्रेशर जो होता है वो directly proportional to the boiling point होगा, कुकर इसी पर काम करता है। दूसरा कि अगर तुमने इंप्योरिटी को ऐड करा, इफ इंप्योरिटी इज एडेड, तो बॉइलिंग पॉइंट पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। अगर बाबू तुमने इंप्योरिटी ऐड किया है, मतलब एक्सटर्नल एजेंट्स को ऐड किया है, तो फ्रीजिंग पॉइंट पर उसका क्या असर पड़ेगा, फ्रीजिंग पॉइंट घट जाएगा। कहने का मतलब है <coughs> सॉरी, बॉइलिंग पॉइंट और इवापोरेशन पे अगर ये जो हम तीन चीज तुमको पढ़ाए हैं, अगर इससे ज्यादा कोई क्वेश्चन बनेगा ही नहीं, इसी के ही अराउंड क्वेश्चन आता है। बॉइलिंग पॉइंट और इवापोरेशन में अंतर क्या है, बॉइलिंग पॉइंट का प्रेशर के साथ क्या संबंध है, इंप्योरिटी के साथ बॉइलिंग पॉइंट का क्या संबंध है, इंप्योरिटी और फ्रीजिंग पॉइंट का क्या संबंध है। अगर तुमको समझ में नहीं भी आया है और ये चीज तुमको इतना जितना हम बताए हैं पता है, एक क्वेश्चन तुम्हारा बॉइलिंग पॉइंट और इवापोरेशन से बाहर नहीं जाएगा। तो क्या बॉइलिंग एक बल्क फिनोमेना है? बिल्कुल है। इवापोरेशन एक सरफेस फिनोमेना है? बिल्कुल है। Increase in the pressure around the surrounding increases the boiling point of the liquid, हाँ भैया अभी आपने बताया है। Increase in the pressure around the surrounding decreases the boiling point of the liquid, ये स्टेटमेंट गलत है। अब आप इसमें से आंसर चुन सकते हैं। तो बॉइलिंग पॉइंट और इवापोरेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट थीम है, आप इसको जरूर करेंगे। एक मेरा सबमिशन है, दो तीन चीज ये है बाबू कि जो भी BCW के स्टूडेंट हैं, जो हम पढ़ाए हैं आप लोगों को बॉइलिंग पॉइंट और इवापोरेशन रेजोनेंस में या मॉडलर कोर्स में आप जो सुन रहे हैं, हमने जो आपको वीडियो में पढ़ाया है वो बाबू वो एनसीईआरटी से ही लेकर पढ़ाया है, तो आप उस वीडियो को केवल करेंगे, मोर देन इनफ है। ये सब कंसेप्ट हम वहाँ पे आपको बता रखे हैं। जो नन BCW के स्टूडेंट हैं, बॉइलिंग पॉइंट और इवापोरेशन को बाबू कम से कम एनसीईआरटी पलट के करो। अगर नहीं कर रहे हो तो जो भी मास्टर तुमको बता रहा है कि रणचक्र पढ़ लो, फुसेंट पढ़ लो, कुछ और पढ़ लो, वो तुमको मूर्ख बना रहा है। 2000 के आसपास बहाली है, अगर ये मौका तुम्हारे हाथ से चला गया ना तो अपने आप को माफ़ नहीं कर पाओगे। तो अच्छे से पढ़ो, अभी 50 दिन समय बचा हुआ है। आप केवल एनसीईआरटी वाला आप जो बस वीडियो हम बताएं आप उसको रिवाइज करेंगे।
ये क्वेश्चन हम ही फ्रेम किए हैं, ठीक है। ये साइंस इन एवरीडे लाइफ से है कि जब तुम अंडा को हीट करते हो, अभी सर्दी का मौसम आ रहा है, तो अंडा में तुम देखो कि ये बीच वाला पार्ट है, यूजुअली हम लोग इसको निकाल के फेंक देते हैं, और ये वाइट वाला पार्ट है। जो बाबू वाइट वाला पार्ट है ना, प्रोटीन इसी में है। इतना तो आपको पता होगा कि अंडा एक बहुत अच्छा सोर्स ऑफ द प्रोटीन है। इस क्वेश्चन को बेसिकली पूछने का दो तीन कारण है। इसका करेक्ट आंसर क्या है? Denaturation of the amino acids. इस क्वेश्चन को बनाने का मेरा क्या कारण है, जो मेरा मुख्य मकसद है वो हम आपको बता रहे हैं। हम आपको ये बताना चाहते थे कि देखो, there is something called as the carbohydrate, there is something called as the fats, there is something called as the protein. ये मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। कार्बोहाइड्रेट्स नाम का कोई चीज होता नहीं है बेसिकली, इसको आप सैकराइड्स बोलते हैं। कार्बोहाइड्रेट आपको कहां मिल जाएगा बाबू? शुगर में मिल जाएगा, चीनी में आपको कार्बोहाइड्रेट मिल जाएगा। जो हम आप टेबल शुगर खाते हैं उसमें उस, उसमें क्या होता है? सुक्रोज होता है। आप दूध जो पीते हैं उसमें आप कुछ लोग को देखिएगा कि दूध पीता है तो उसको पचता नहीं है, they have the problem with the bloating, उनको इंडाइजेशन हो जाता है। देखो यहां पर एक उसको कहते हैं कि ये व्यक्ति लैक्टोज इंटॉलरेंट है, इसका मतलब कि लैक्टोज शुगर प्रेजेंट होता है आपके दूध में। तो कुछ दूध को आप देखते होंगे कि बोलता है लैक्टोज इंटॉलरेंस के लिए है, वो महंगा मिलता है, है ना, क्योंकि उसमें लैक्टोज होता है दूध में। तो lactose is a kind of a sugar, है ना। देखो कार्बोहाइड्रेट तुमको रोटी में मिल जाएगा, चावल में मिल जाएगा। फैट क्या है? घी है, ऑलिव ऑयल है, यहां पर आपको फैट मिल जाएगा। प्रोटीन क्या है? प्रोटीन का एक्सीलेंट सोर्स क्या है? सोयाबीन है, पनीर है, अगर जिम में जाते होगे तो चिकन ब्रेस्ट है, अरे वही जो रबड़ की तरह लगता है, खाने में मज़ा नहीं आता, खाने में तो मज़ा आता है तुमको, विंग्स खाने में मज़ा आएगा, फिर वो सब है, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रोटीन इसी में होता है। तो why I have framed this question, let me put the things in a very categorical fashion. हमारा बेसिक ऑब्जेक्टिव है कि हम तुमको ये बताना चाहते थे कि बाबू जो प्रोटीन है ये एक पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? अल्फा अमाइनो एसिड्स का पॉलीमर है। बस हमारा मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि हम तुमको ये बता दें कि अल्फा एमिनो एसिड्स का पॉलीमर है। एग्जाम में आपसे ये बीटा भी कर सकता है, डेल्टा भी कर सकता है, गामा भी कर सकता है, पर हमको यह ये पता होना चाहिए कि अल्फा एमिनो एसिड क्या है, क्योंकि एनसीईआरटी हमको करता है। अगर हमको ये केवल पता था कि भाई अंडा में प्रोटीन होता है और प्रोटीन का किसका पॉलीमर है, प्रोटीन अमीनो एसिड का पॉलीमर है, क्या हमने आपको रेजोनेंस में नहीं बताया ये सब चीज? हम वहां से आपको लिंक करा रहे हैं, डायरेक्ट नहीं है। पर अगर हमको केवल इतना पता था कि अंडा में प्रोटीन होता है, प्रोटीन का एक अच्छा एक्सीलेंट सोर्स है और एमिनो एसिड से बना होता है, दो मिनट के अंदर हम आंसर पर पहुंच जाते हैं, है ना। Denaturation of the carbohydrate due to the osmosis, due to the selective, फालतू मतलब किए हुए हैं हम इसमें। बस हम तुमको ये जानना चाहते थे कि जो हमने तुमको क्लास में पढ़ाया है उसको तुम अप्लाई कर पा रहे हो क्या, क्या तुम्हें इस चीज का इल्म है कि प्रोटीन का मोनोमर क्या है, एमिनो एसिड, वहां से तुम आंसर निकाल लिए होते। एज सिंपल एज दैट, इतना क्वेश्चन आसान था। अब देखो दो तीन चीज हम तुमको बताना चाहते हैं कि देखो जो प्रोटीन है फैट है और कार्बोहाइड्रेट है, तो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट एक ग्राम में इनके पास चार कैलोरी होता है और फैट के पास एक ग्राम में कितना होता है, तकरीबन तकरीबन नौ कैलोरी होता है। अब जो दारू का लेते हो उसमें कितना होता है, बिहार में तो दारू तुम लोग का बंद है, सात कैलोरी होता है। Please keep this things in the mind. हमारा बेसिक मतलब ये था कि तुमको ये चीज़ पता है कि नहीं, अगर ये चीज़ बाबू पता है तो मेरा काम आसान हो गया। बस यही क्वेश्चन था कि आप इसको अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं। अगर ये सब क्वेश्चन तुम गलत कर रहे हो ना तो इसका मतलब तुम पढ़ाई अच्छे से नहीं कर रहे हो। Grapes and unripe mangoes have which acid present in it. देखो टार्टेरिक एसिड की बात हो रही है क्या? ये सीधा हमने एनसीईआरटी से क्वेश्चन उठाया है, सीधा ये एनसीईआरटी का आपको स्क्रीनशॉट लगाया है, ये क्वेश्चन हम ही फ्रेम किए हैं। आपको यूपीएससी का एग्जाम नहीं ना है कि आपको बस केवल एनालिटिकल क्वेश्चन देंगे कि आपको वो वो फीलिंग आए, आप डेटा को रिटेन कर रहे हैं कि नहीं। हमने क्लास में आपको ये चीज़ बताया है कि नहीं, आप एक बार अपना नोट्स पलट के देखिएगा। अगर आप नॉन BCW स्टूडेंट्स हैं तो आप अच्छे से पढ़ रहे हैं क्या? आप एनसीईआरटी का ही स्क्रीनशॉट है बाबू, एनसीईआरटी में चीज़ दिया हुआ है। क्या एसिड और बेस एक इंपॉर्टेंट थीम है कि नहीं बीपीएससी का? अब फालतू जो तुम पढ़ रहे हो यार, वो सब चीज़ पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। जो इंपॉर्टेंट थीम है एक बार उसको पलट के देखो, बीपीएससी वहीं से क्वेश्चन फिर निकालेगा। अभी आपसे हम क्या पूछे तो इसका क्या, अब आपसे पूछेगा कि कर्ड में क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड कहाँ है, टार्टेरिक एसिड में देखो हम लिखे हुए हैं tamarind, grapes, unripe mangoes, direct यहीं से क्वेश्चन को उठा के छापे हैं। टार्टेरिक एसिड इसका करेक्ट आंसर है। जो भी लोग इस क्वेश्चन को सही कर दिए हो, इस क्वेश्चन को हम फ्रेम किए हैं, इसका मतलब तुमको इफ एवरीथिंग गोज रॉन्ग तुमको पच्चीस नंबर आ जाएगा, है ना। इस क्वेश्चन को फ्रेम करने के पीछे मेरा एक कारण है कि क्यों हमने इसको फ्रेम किया है। देखो इसमें ऑड वन आउट एक रूल लग जाता दो मिनट के अंदर। तुमको हम लाइपेज के बारे में बता रखे हैं, तुमको हम एमाइलेज के बारे में बता रखे हैं, पेप्टेज के बारे में बता रखे हैं, लाइजोजाइम के बारे में नहीं बता रखे थे। तो ऑड वन आउट है, तुम इसको निकाल सकते थे। देखो जब भी कोई रोता है, जब भी कोई आंख से आंसू निकलता है, या मानते हैं कि हमने कोई एप्पल लिया, तो भाई एप्पल तो तुम बाजार से खरीद के ला रहे हो ना, वो दुकानदार के हाथ से टच होके आ रहा है, आपके हाथ से टच होके आ रहा है, तो उसमें दुनिया भर का बैक्टीरिया है, दुनिया भर का उसमें माइक्रोब्स है, और आप सीधा उसको धो के मुंह में खा गए। तो भाई जैसे वो हम मुंह में खाए तो बैक्टीरिया मरता कैसे है? फिर वो बैक्टीरिया हम, हम, हम पे और आप पे अटैक क्यों नहीं करता है? क्योंकि जैसे हम मुंह में खाते हैं ना, हमारे सलाइवा में एक इंजाइम प्रेजेंट होता है, उसका नाम है लाइजोजाइम्स। और ये जो लाइजोजाइम्स है ये एंटीबैक्टीरियल है। इस क्वेश्चन को स्टार मार्क करके लिखो।
एंटीबैक्टीरियल है, मतलब जो भी माइक्रोब्स है उस पर काम करता है और उनको डिफीट करता है, हरा देता है, ताकि हमें वो इफेक्ट नहीं कर पाए। इसको स्टार मार्क करके लिखो। जब हम रोते हैं तो हमारे आंसू में भी लाइजोजाइम्स होता है जो आंख में इन्फेक्शन से बचाता है, क्योंकि इसके पास कौन सा नेचर होता है, एंटीबैक्टीरियल नेचर होता है। तो प्लीज इसको स्टार मार्क करके करो, this can be the probable questions. पर इतना पे रुक जाए तो मजा नहीं आएगा हमको। देखो एक होता है लैक्टियल्स। लैक्टियल्स के बारे में तुमको बता रखे हैं पहले, रिवीजन हो जाएगा। कहाँ पे लैक्टियल्स पाया जाता है बाबू? लाइजोजाइम से याद आ गया इसलिए बता रहे हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाता है। क्या करता है लैक्टियल्स? लैक्टियल्स जो है it helps in the absorption of the fat. Star mark करके लिखो, लाइजोजाइम से याद आए तो बता दे रहे हैं। It helps in the absorption of the fat by emulsification, उसको तोड़ता है, इमल्सिफाई करता है, उससे आपको हेल्प करता है। तो इसको बाबू याद रखोगे, बहुत जरूरी है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट थीम है। अब तुम ये बताओ, अगर तुम थोड़ा बहुत भी आ, पढ़ते हो और एनालिसिस करते हो तो एक्सप्लोसिव्स इतना इंपॉर्टेंट थीम है बीपीएससी का कि इससे क्वेश्चंस पूछना ही पूछना है। उसको नहीं पूछेगा तो उसके आत्मा को संतुष्टि नहीं मिलेगा। अभी आपका ब्लॉक हॉर्टिकल्चर ऑफिसर का एग्जाम हुआ है, दो क्वेश्चन है, तो भाई बीपीएससी एग्जाम कंडक्ट करेगा तो एक्सप्लोसिव उसका इंपॉर्टेंट थीम है, तो आपको पता होना चाहिए। अगर आप इस टॉपिक को अच्छे से नहीं करके जा रहे हैं तो आप अच्छे से तैयारी नहीं कर रहे हैं ना भाई। जो लो हैंगिंग फ्रूट है उसको पकड़ने की कोशिश करो और बहुत कम टाइम है, मेहनत करने की कोशिश करो। अगर नहीं मेहनत करोगे ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना कि ऐसा नहीं है कि जीवन में बहुत चीज़ तुम पाओगे, मिलता तो बहुत कुछ है ज़िंदगी में, मगर गिना उसे ही जाता है जो मिलता नहीं है। जीवन भर टीस और मलाल रहेगा कि हम एग्जाम दिए थे और नहीं हुआ। दो हज़ार बहाली है, please put your heart and soul in this. और जो भी, चूंकि इस यूट्यूब के माध्यम से शायद आप लोग तक यूट्यूब पर जाएगा, जो भी रेजोनेंस और मॉडुलर कोर्स के लोग हैं, प्लीज़ आप अपने वीडियो जो हम लोग दिए हैं उसको अच्छे से करिए, थोड़ा सा विश्वास करके उसको अच्छे से पाँच पाँच बार रिवाइज करिए। No one is going to stop you from this. It may appear to the other people कि आप अपना कोर्स का प्रमोशन कर रहे हैं, पर बिल्कुल भी नहीं, चूँकि ये यूट्यूब पर जाना है तो हमको आपको भी एड्रेस करना है। उसको अच्छे से करो और ये सब क्वेश्चंस को देखो कि हमने क्लास में बताया है कि नहीं। और अगर बताए हैं और आप फिर भी गलत कर रहे हो, इसका मतलब तुम रिवाइज नहीं कर रहे हो, और अगर रिवाइज नहीं करोगे तो फेल कर जाओगे। हम कितना भी पढ़ा लें, तुम कितना भी कुछ भी कर लो, नया नया चीज़ पढ़ लो, revision is the key to succeed in this examination. चलो, एक्सप्लोसिव एक इंपॉर्टेंट थीम है, इसको अच्छे से बाबू करो। देखो क्या है एक्सप्लोसिव्स के बारे में। देखो ट्राईनाइट्रोटोलुइन होता है। जो ट्राईनाइट्रोटोलुइन है, अभी जो सुपरटेक का बिल्डिंग तुम सुने हो कि दिल्ली में गिराया गया है, नोएडा में, तो जो बिल्डिंग्स को गिराया जाता है ना, उसको तुम बोलते हो कि डेटोनेट किया गया। डेटोनेट का मतलब क्या होता है कि एक रिमोट कंट्रोल की तरह चीज़ है, वो बिल्डिंग को गिराता है। इसका मतलब कि किसी चीज़ को तुम डेटोनेट कर रहे हो, इसका मतलब उसको कैसे गिरा रहे हो, कंट्रोल्ड रूप से गिरा रहे हो। तो जितना बिल्डिंग का डिमोलिशंस वगैरह होता है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन को फ्रेम करता है कि बिल्डिंग को डिमोलिश करने के लिए कौन सा इस्तेमाल करते हैं, आरडीएक्स को इस्तेमाल करते हैं, डायनामाइट को इस्तेमाल करते हैं, एमाटॉल्ड को इस्तेमाल करते हैं कि ट्राइनाइट्रोटोलुइन को इस्तेमाल करते हैं, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्राइनाइट्रोटोलुइन, क्योंकि ट्राइनाइट्रोटोलुइन को डिटोनेट करना पड़ता है। जब आप किसी चीज को डेटोनेट कर रहे हैं मतलब आपके पास एक रिमोट है, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उसके अमाउंट को कंट्रोल कर सकते हैं, उसके फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप बिल्डिंग को बहुत एक झटके में नहीं गिराना चाहते, धीरे धीरे गिराना चाहते हैं, तभी नहीं कि आसपास के सराउंडिंग को नहीं अफेक्ट करे, तो इसलिए डेटोनेटर की बाबू जरूरत पड़ती है। जब इस ट्राइनाइट्रोटोलुइन को जब तुम मिक्स कर देते हो एमोनियम नाइट्रेट के साथ, this trinitrotoluene when mixed with the ammonium nitrate we get something which is called as amatol. आप एमाटॉल मात, आपको एमाटॉल मिलता है। एक और है नाइट्रोग्लिसरीन के बारे में यहाँ जिक्र हुआ है। तो नाइट्रोग्लिसरीन क्या है जी? नाइट्रोग्लिसरीन को तुम क्या कहते हो? नोबल वायल कहते हो। It is often called as the noble vial. जो ट्राइनाइट्रोटोलुइन होता है it is the major component of the dynamite. Dynamite का मुख्य रूप से यही कंपोनेंट है। तो कैसे डायनामाइट का मुख्य रूप से कंपोनेंट है बाबू? देखो नाइट्रोग्लिसरीन को ले लो और एक इसमें एक फाइन सैंड मिला दो, बहुत पतला सैंड होता है। जब फाइन सैंड के साथ मिलाओगे ना तो एक पेस्ट नुमा सब्सटेंस बनेगा, और वो पेस्ट नुमा सब्सटेंस कौन बनाता है? उस व्यक्ति का नाम है अल्फ्रेड नोबल। अल्फ्रेड नोबल जो है बनाते हैं। ये जो फाइन सैंड होता है इसको उन्हों, उस, उन्होंने क्या नाम दिया था? उसका नाम था केसल गुर, केसल गुहर। जो आप नाइट्रोग्लिसरीन लेंगे उसमें एक फाइन सैंड मिलाएंगे जिसको केसल ग्यूर कहते हैं, वो एक पेस्ट नुमा सब्सटेंस बनेगा और उसी पेस्ट नुमा सब्सटेंस को डायनामाइट कहते हो। तो इसीलिए हम आपको ये बताना चाहते थे कि डायनामाइट का मेन कंपोनेंट क्या है? Nitroglycerin is the main component of the dynamite. तो ये बताओ नाइट्रोग्लिसरीन का खोज कौन करता है? एस्केर्नो सोबेर्नो खोज करता है। कब खोज करता है एस्केर्नो सोबेर्नो? 1846 में इसका खोज करता है। तो ये हम लोगों को पता होना चाहिए, नहीं तो दिक्कत होगा। एक है आरडीएक्स का बाबू जिक्र किया गया ना कि आरडीएक्स, आरडीएक्स क्या होता है। तो देखो RDX is research development explosive को तुम आरडीएक्स बोलते हो। इसका खोज कब होता है? अगर मेरा फ्लॉपी हमको ठीक ठीक से सहयोग कर रहा है तो अठारह सौ अंठानवे या संतानवे में खोज होता है, अंठानवे में ही खोज होता है। कौन खोज करता है इसका? हेनिंग्स खोज करता है। आरडीएक्स करता क्या है? आरडीएक्स को प्लास्टिक एक्सप्लोसिव भी तुम बोलते हो।
आरडीएक्स को इटली में क्या बोलते हैं? टी फोर बोलते हैं। टी है, टी है इटली में। इसको जर्मनी में क्या बोलते हैं? हेक्सोजेन बोलते हैं। ये सब हम बता रखे हैं, रिवीजन है। हेक्सोजेन बोलते हैं। यूएसए में क्या बोलते हैं? साइक्लोनाइट बोलते हैं। ठीक है बाबू, इसको ध्यान रखना। तो इसमें क्या हो गया? Amatol is a mixture of the trinitrotoluene and ammonium nitrate, सही है। RDX is known as a plastic explosive, अभी आपको बताया। Nitroglycerin is known as the Nobel's oil, अभी आपको बताया। RDX is an explosive that can not be shaped और द मोल्डेड। अरे भाई जब प्लास्टिक एक्सप्लोसिव है तो उसको क्यों नहीं तुम मोल्ड कर सकते हो? तो चौथा स्टेटमेंट हमको गलत लग रहा है, है ना। तो इसमें क्या हो जाएगा पांचवा में? हमारे हिसाब से बॉम्बे, हमारे हिसाब से क्या ये बॉम्बे ही इसके आंसर हो जाएगा। चौथा गलत है ना, इनकरेक्ट पूछ रहा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन है, तो फोर्थ इनकरेक्ट स्टेटमेंट है बाबू। ये क्वेश्चन देखो जानबूझ के फ्रेम किए हैं, तो तुम देखो एक एक क्वेश्चन के पीछे ऑब्जेक्टिव है। क्वेश्चन इस बार हम लोगों ने बहुत सिंपल रखा है, उसके पीछे ऑब्जेक्टिव ये है कि अगला जो आपका फोर्थ होगा, थर्ड होगा, फिफ्थ होगा, उसमें बहुत कठिन क्वेश्चन हम लोग पूछेंगे, पर हम लोगों का कुछ ऑब्जेक्टिव है कि जो जो इंपॉर्टेंट थीम है वहां पे हम आपको रिवाइज करा दें। देखो अगर तुम सड़सठवीं में देखोगे ना तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड से क्वेश्चन डायरेक्ट बीपीएससी पूछा है। तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड पे जब क्वेश्चन तुमसे पूछा है तो तुमको पता होना चाहिए कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होता है। What is an amphoteric oxide? Amphoteric oxide वो चीज होता है बाबू जो ऐसा ऑक्साइड जो एसिड और बेस दोनों का प्रॉपर्टी आपको शो करता होगा। तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड का सबसे अच्छा उदाहरण क्या है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड का सबसे अच्छा उदाहरण है जिंक ऑक्साइड। इसको स्टार मार्क करके लिखोगे, जिंक ऑक्साइड। एम्फोटेरिक ऑक्साइड का सबसे अच्छा उदाहरण आपका क्या है? एल्युमिनियम ऑक्साइड। ये सब देखो जो भी लोग नए लोग सुन रहे हैं ना, एक बाबू किताब है Tarkash, उसको जरूर ले लेना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। और एक मेरा और सलाह रहेगा, टाटा मैग्रो हिल का एक आता है किताब अभ्यास, प्रैक्टिस बुक, अमेजन वगैरह पे मिल जाएगा, हिंदी और इंग्लिश में ये भी अवेलेबल है और ये भी है। इसका साइंस का सेगमेंट जरूर बना लेना, जो मैग्रो हिल वाला किताब है ना, इसका साइंस वाला सीधा एनसीईआरटी से हम लोग उसको बनाए हैं, जरूर बना लेना, मैग्रो हिल प्रकाशन से आता है, ये हम लोग की वेबसाइट पर भी तुमको मिल जाएगा और अमेजन फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगा, अगर नहीं होगा तो इस पे ले लेना, बहत्तर नौ सौ अठारह सतहत्तर नौ सौ बहत्तर पे। पर ये बाबू इसका कम से कम साइंस वाला सेगमेंट जरूर बना लेना, एक मेरा सबमिशन है, बाकी you are free to accept it और रिजेक्ट इट। एम्फोटेरिक ऑक्साइड उसमें हम लोग बहुत डिटेल में बताए थे, इसलिए याद आ गया। एम्फोटेरिक ऑक्साइड देखो बाबू, जिंक ऑक्साइड होता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है। ये क्या होता है ना कि एसिडिक बिहेवियर भी शो करता है और बेसिक बिहेवियर भी शो करता है, ऐसे ऑक्साइड को तुम एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलते हो। अब एक चीज हमको बताओ तुम, which of the following oxide react with both an acid and a base. अगर हमको ये पता है कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक चीज और हमको बताओ, जब कैल्शियम रिएक्ट करता है जब तुम कैल्शियम को तो तुम पानी के साथ रिएक्ट करते हो ना, तो तुम कैल्शियम को देखना कि पानी के ऊपर वो फ्लोट करना स्टार्ट कर देता है कैल्शियम। ऐसा क्यों होता है कि पानी के ऊपर फ्लोट करना स्टार्ट कर सकता है? एनसीईआरटी से डायरेक्टली पिकअप क्वेश्चन है, इसलिए तुमको बता रहे हैं। जब कैल्शियम को बाबू पानी के साथ तुम रिएक्ट कराओगे तो क्या बना देगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना देगा, सी ए ओ एच का होल टू बना देगा। इक्वेशन हम लोग बैलेंस कर देंगे और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगा। और ये जो हाइड्रोजन होगा ये इतना विगोरसली रिलीज होता है कि अगर ये कैल्शियम है तो इसके साथ चिपक जाएगा और इसको ऊपर खींचना स्टार्ट करता है, इसीलिए कैल्शियम फ्लोट करने लगता है। तो अगर आपसे कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि जब कैल्शियम को तुम पानी में डालते हो तो कैल्शियम फ्लोट करने लगता है, क्यों कैल्शियम फ्लोट करता है? Because of the bubble of the hydrogen gas, क्योंकि रिएक्शन में हाइड्रोजन गैस निकलता है बाई प्रोडक्ट के रूप में, और ये जो अगर कैल्शियम है तो इसको कैरी करके ऊपर खींचने लगता है, अपने साथ पकड़ के ऊपर उसको खींचने लगता है, इसीलिए ऐसा होता है। इसको बहुत ध्यान रखना। चूंकि एम्फोटेरिक ऑक्साइड और एसिड और बेस की बाबू बात हुई है तो एक चीज यहाँ पे अधूरा रह जाएगा, तीन mole of concentrated H C L लेना, mark my word, concentrated H C L लेना, और एक mole of concentrated H N O three लेना। इस चीज को तुम क्या कहते हो? <coughs> सॉरी, इस चीज को बाबू तुम कहते हो रॉयल वाटर। रॉयल वाटर का मतलब क्या होता है? इसी चीज को तुम कहते हो एक्वा रेजिया। जो एक्वा रेजिया है वो क्या है? वो हाईली कोरोसिव है, बहुत ज्यादा कोरोसिव है, बहुत ज्यादा फ्यूमिंग है, हाईली फ्यूमिंग है। और ये एक्वा रेजिया एक ऐसा सब्सटेंस है जो गोल्ड को डिजॉल्व कर सकता है, जो प्लैटिनम को डिजॉल्व कर सकता है। तो एक्वा रेजिया एक इंपॉर्टेंट थीम है जहां पर बीपीएससी क्वेश्चन पूछता है। तो आपसे पूछ सकता है कि डाइल्यूटेड एचसीएल या कंसंट्रेटेड एचसीएल, डाइल्यूटेड HNO3 या कंसंट्रेटेड HNO3। तो हमें पता होना चाहिए कि कंसंट्रेटेड होगा तभी तो हाई फ्यूमिंग होगा, हाईली कोरोसिव होगा। Please keep this in mind. देखो बाबू, बहुत अगर थोड़ा सा भी तुम्हारे पास कॉमन सेंस है तो तुम इस चीज़ को हमको बता दो कि सर ये टॉपिक आप ठीक पकड़ रहे हैं, क्योंकि बीपीएससी कोलॉइड से दबा के क्वेश्चन पूछता है। एक बार 68 BPSC का क्वेश्चन पलट के देखना, सीडीपीओ का क्वेश्चन पलट के देखना कि सर वो कोलॉइड को पकड़ के पूछता है कि नहीं, कोलॉइड और इमल्सन्स को। तो भाई एनसीईआरटी उठा के पलट लो, या जो हम वीडियो बनाए हैं प्लीज़ उसको करो, इधर उधर मत मुंह मारो कि ये पढ़ ले, मार्केट में एक टेस्ट उठा लिए, अब वो क्या पूछा है उस थीम पर बेस्ट है कि नहीं, तुम अपना एनर्जी वेस्ट करोगे। तो थीमेटिक स्टडी करो, हम नहीं बोल रहे कि हम ही से पढ़ो, पर थीमेटिक स्टडी करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अपने सामने रखो और उसके हिसाब से पढ़ो। जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा है उस उस टॉपिक को एनसीईआरटी से उठा के पढ़ो, बाकी तुम्हारी मर्जी रहेगी। देखो कोलॉइड एक इंपॉर्टेंट थीम्स है केमिस्ट्री में, तो कोलॉइड्स को करना ही हम लोग को पड़ेगा। क्या है कोलॉइड्स? पहला चीज हमको बताओ कोलॉइड्स को क्या होता है। जो कोलॉइड्स होता है बाबू, उसका साइज क्या होता है? Ten to the power minus seven से लेके Ten to the power minus ten तक। अब कुछ लोग जो होगा बाहर का लोग बोलता है आप किताब बेचने के लिए बोल रहे थे, इसलिए बाबू बोले थे ना कि ये क्वेश्चन सीडीपीओ में पूछा हुआ है, जबकि तुम एनसीईआरटी में देखोगे ना तो 10 से 1000 के नैनोमीटर के आसपास बोलेगा कि 10 से 1000 नैनोमीटर होना चाहिए, पर इस चीज़ को नहीं माना है सीडीपीओ, इस चीज़ को माना है कि कोलॉइड का साइज पार्टिकल साइज ये होता है, इसलिए हम बोले क्योंकि एक वहाँ पे हम लोग ऑफिशियल आंसर की फॉलो किए हैं, आप गलत मत कीजिएगा, है ना, इसलिए बोले बाबू, नहीं तो ऐसा नहीं है कि हम किताब बेच के राजा बनने के लिए चक्कर में थे। तो ये याद रखिएगा कि एनसीईआरटी में ये वैल्यू दिया हुआ है, इसको हम नहीं मानेंगे, हम लोग इसको मानेंगे क्योंकि बीपीएससी इसको यही माना है, सीडीपीओ में फाइनल आंसर की में यही माना है कि कोलॉइड का पार्टिकल का साइज क्या होता है, ten to the power minus seven से लेके ten to the power minus ten metres तक उसका साइज होता है। अब देखो कोलॉइड बेसिकली आप कैसे जानेंगे कि कोई चीज़ कोलॉइड है, तो कोलॉइड को पकड़ने का मात्र एक चीज़ है कि जो कोलॉइड्स होंगे वो टिंडल इफेक्ट को शो करेंगे। What this Tyndall effect is all about? देखो पार्टिकल का साइज इतना बड़ा है, पार्टिकल अगर ये मानते हैं कि इसमें पार्टिकल का size ten to the power minus सात से ten to the power minus ten metre तक है, अगर इसमें से लाइट जाएगा तो इसको क्या करेगा, इससे टकराएगा तो लाइट को क्या करेगा, ये स्कैटर करेगा, और जैसे ही लाइट के को स्कैटर करेगा तो वो पाथ लाइट का विजिबल हो जाएगा, दिखने लगेगा। तो टिंडल इफेक्ट का मतलब वो होता है कि आप जब उस सब्सटेंस से लाइट को डालते हैं, पास कराते हैं, तो the path of the light is visible and this is what is called as a Tyndall effect. तो कोलॉइड से हमें मात्र दो चीज पता होना चाहिए, अगर ये दो फैक्ट पता है तो धरती का कोई भी क्वेश्चन बीपीएससी पूछेगा तो बना लोगे कोलॉइड से। कोलॉइड पार्टिकल का साइज क्या होना चाहिए ये आपको एकदम क्लियर होना चाहिए कि ये उसका सर साइज होता है। कोलॉइड वही चीज है जो टिंडल इफेक्ट को शो करता है। टिंडल इफेक्ट क्या होता है कि सब इस पार्टिकल के साइज पर लाइट पार्टिकल स्कैटर करने लगता है। जब लाइट स्कैटरिंग स्टार्ट होता है तो हमें लाइट का जो पाथ है वो दिखने लगता है और इसी को हम सर टिंडल इफेक्ट बोलते हैं। तो दूसरा आपके जहन में क्वेश्चन आना चाहिए कि सर कौन कौन सा चीज टिंडल इफेक्ट शो करता होगा। आइसक्रीम आपको टिंडल इफेक्ट शो करेगा, अरे वो तो छोड़िए ना, एटमोस्फियर आपको टिंडल इफेक्ट शो करेगा। और क्या आप ब्लड एक कोलॉइड है, उसमें जो है ना ब्लड का पार्टिकल का साइज ये होता है। टूथपेस्ट एक कोलॉइड है। अपवाद क्या है, हनी कोलॉइड नहीं है। क्यों हनी सर कोलॉइड नहीं है? क्योंकि जो उसमें जो शुगर जमता है वो आप देखना वो बैठ जाता है, वो उसका पार्टिकल साइज बढ़ जाता है, तो हनी जो है कोलॉइड का उदाहरण नहीं है। अब देखो एक इमल्सिफिकेशन की बात हुई है कि इमल्सन्स क्या होता है। जब तुम पानी में एक लिक्विड में दूसरे लिक्विड को तुम मिलाते हो और वो दोनों चीज़ क्या है एक दूसरे में मिक्स नहीं करता है, जिसको तुम इमिसिबल बोलते हो, तो उसको तुम इमल्सन बोलते हो। जैसे तुम पानी में अगर तुम तेल मिला दिए तो तेल क्या है? लिक्विड है। पानी क्या है? लिक्विड है। जब दो लिक्विड मिलेगा तो तुमको क्या मिलेगा? इमल्सन मिल जाएगा। तो भाई वो दोनों इमिसिबल है, तो इसका मतलब कि वो एक इमल्सन है। Milk is an example of the emulsion. कैसे? अगर तुम थोड़ा सा ध्यान से देखोगे ना तो मिल्क में जो तेल फैट रहता है ना, ऊपर तैरते रहता है, समझ रहे हो ना? अगर तुम थोड़ा सा उसको क्या बोलते हैं देहाती भाषा भाषा में बोलो, कर कर केकरा ककराओगे, ककराना मतलब समझते हो, जब घी ककराता है, है ना। फैंसी मीडियम तो वो, वो घी खाया है, वो क्या बोलते हैं, जो दूध से बटर निकाल लिए उसको हीट कर दिए, उसी को घी समझता है। अरे बड़ा आदमी, घी का मतलब होता है कि दही डाल डाल के जोरन जमाइए, जमाने के बाद उसको मथिए, मथने के बाद वो निकलता है, उसको फिर जो आप ककराते हैं, ककराना मतलब होता है फैंसी मीडियम टू मेल्ट, है ना। हम लोग गांव देहात के आदमी हैं तो माफ़ करना तुम लोग। तो वो जो सुगंध निकलेगा घी का, वो ओरिजिनल सुगंध है। तो तुम देखना, अगर तुम थोड़ा सा अगर ध्यान से देखोगे ना तो दूध में तैरते रहता है, फैट नुमा होता है, ऐसा सब लगेगा कि तेल तैर रहा है, वो सब इमल्सन्स है। तो milk is an example of an emulsion, ice cream is an example of a colloid. तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा जी? Correct answer both one and two हो जाएगा। ये स्टार मार्क कर देखो, biodiesel is obtained by the process of transesterification. क्यों हम ये क्वेश्चन हम लोग बनाए हैं बायोडीजल पर? इसलिए बाबू बायोडीजल पे ये क्वेश्चन हम बनाए हैं हम लोग, क्योंकि भारत सरकार बायोडीजल पर बहुत काम कर रही है, लगातार पूछ रहा है, तो आपको साइंस में इतना चीज़ तो पता होना ही चाहिए। पहले देखते हैं कि बायोडीजल बनता कैसे है। पहले फैट ले लो, फैट मतलब कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले लो, एनिमल फैट ले लो, उसमें तुम अल्कोहल डाल दो, तो अल्कोहल के बाद जो रिएक्शन आपको बनता है वही आपको बायोडीजल बनता है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इसलिए इंपॉर्टेंट है कि नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी जारी हुआ। नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी कब हुआ? 2018 में जारी हुआ। उसमें क्या कहा गया? नेशनल बायोफ्यूल 2018 में कहा गया है कि 2030 तक, 2030 तक हम लोग ब्लेंडिंग करेंगे, तेल के साथ ब्लेंडिंग करेंगे। किसके साथ? पेट्रोल के साथ ब्लेंडिंग करेंगे और डीजल के साथ ब्लेंडिंग करेंगे। पेट्रोल के साथ सर कितना ब्लेंडिंग करेंगे? 20% ब्लेंडिंग करेंगे। डीजल में कितना ब्लेंडिंग करेंगे? 5% बायोडीजल को मिक्स करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हम लोग बहुत तेल को आयात करते हैं, तो उससे हमारा खर्च, फॉरेन रिजर्व का खर्च बहुत ज़्यादा होता है, तो उस चीज़ को कम करने के लिए हम लोग ब्लेंडिंग करेंगे। और जो हमारा इंजन जो गाड़ी का काम करता है, पेट्रोल इंजन हो या डीजल इंजन हो, विथ अ स्लाइट मॉडिफिकेशन वो बायोडीजल को एडजस्ट कर लेगा। तो 2030 तक हम लोग का ये टारगेट है कि पेट्रोल में बायोडीजल का 20% ब्लेंडिंग करेंगे और 5% बायोडीजल का ब्लेंडिंग हम लोग करेंगे डीजल वाले गाड़ी में, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो ट्रांस एस्टेरिफिके-, ट्रांस एस्टेरिफिकेशन प्रोसेस से होता है। इस क्वेश्चन को स्टार मार्क करके करो, है ना। क्लास में तुम लोग को चित्कार मार मार के हम बताए हैं कि भाई जर्मन सिल्वर वो चीज़ है। देखो बाहर वाले लोग को लग रहा होगा कि सर आप बार बार क्लास का जिक्र कर रहे हैं, हमको करना पड़ेगा भाई, मजबूरी है, क्योंकि वो उससे हमारा अटैचमेंट ज़्यादा है। तो तुमको बुरा लगे तो लगे, हम कुछ नहीं कर सकते हैं, हम मार्केटिंग नहीं कर रहे हैं, हमको ज़रूरत नहीं है, है ना। तो इसको आप ऑफेंसिव मत मानिएगा कि आप हमेशा क्लास की जिक्र कर रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं। देखो जर्मन सिल्वर क्या है बाबू? जर्मन सिल्वर ये चीज़ है, तुमको हम बताए हैं कि जर्मन सिल्वर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको वो अट्रैक्ट करेगा कि आप उसको टिक करें। जर्मन सिल्वर में सिल्वर जीरो परसेंट होता है, जैसे सिल्वर जीरो परसेंट है तो ये ऑप्शन ही आपका चला गया। याद रखना कि एलवाइज एक बहुत इंपॉर्टेंट थीम है। एलवाइज से बीपीएससी क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। आप प्लीज एनसीईआरटी पढ़ लेना, नॉन BCW वाले, प्लीज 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 एलवाइज को पढ़ो, क्योंकि यहां से क्वेश्चन पूछेगा और तुम बड़ी दुखी हो जाओगे। जैसे देखो स्टील एक एलवाई है। कैसे एलवाई है स्टील? तुम आयरन को लिए, आयरन में बाबू जब तुम कार्बन को मिक्स करते हो तो तुमको स्टील मिलता है। फिर इसमें तुम निकल को मिक्स कर दिए और क्रोमियम को मिक्स कर दिए तो तुमको स्टेनलेस स्टील मिल जाता है। क्रोमियम क्या करता है उस स्टील को? कोरोजन रेजिस्टेंस बनाता है। निकल उसको क्या करता है? नॉन मैग्नेटिक बना देता है। तब तुमको स्टेनलेस स्टील मिल गया। तो stainless steel is a classic example of an alloy. ये बताओ प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन क्या होता है? Wrought iron purest form of iron है। Are you getting this? It is the purest form of the iron. ये जो जर्मन सिल्वर की बात हो रही है ये किस किस से बना हुआ है? German silver is made up of copper, it is made up of nickel, it is made up of zinc. Copper कितना है बाबू? परसेंटेज याद रखोगे, फिफ्टी परसेंट कॉपर है। निकल कितना परसेंट है? पंद्रह परसेंट, तो पैंसठ हो गया, तो जिंक कितना हो गया? पैंतीस परसेंट। जो जर्मन सिल्वर है it is very hard, it is very hard, it is very tough. याद रखना है, स्टार मार्क करके करना, जब भी पढ़ना तो जर्मन सिल्वर को जरूर पढ़ना। एक चीज और तब लगे हाथ तुम हमको बता दो बाबू कि जर्मन सिल्वर तो सब ठीक है, एक रोल्ड गोल्ड लड़कियां पढ़, पहनती होंगी, आपको भी पता होगा ना कि डुप्लीकेट सोना रोल्ड गोल्ड, तो रोल्ड गोल्ड में नब्बे परसेंट कॉपर होता है और दस परसेंट एल्यूमिनियम होता है। इसको भी स्टार मार्क करके लिख दो। रोल्ड गोल्ड में नब्बे परसेंट कॉपर है और दस परसेंट एल्यूमिनियम मिक्स होता है। अब बताओ ब्रोंज किससे बना हुआ है? ब्रोंज में याद रखना कि कॉपर प्लस टीन है। हम इसको ऐसे याद रखते हैं कि एक होता है कॉपर प्लस टीन और एक होता है copper plus zinc. Copper plus zinc को तुम क्या कहते हो? ब्रास कहते हो। हम याद रखते हैं कि ब्रास और ब्रोंज में हमेशा कंफ्यूज करोगे, तो जिसमें जेड है, जिंक वाला में ब्रोंज नहीं है, जेड वाला नहीं है, उसमें उल्टा है, ब्रास है। और जिसमें जेड है, कॉपर तो कॉमन ही होना है, तो ब्रोंज में टीन रहेगा, ब्रास में कॉपर प्लस जिंक रहेगा। मतलब ऐसे याद रखना कि जी जिसमें जेड है वो वाला उसमें नहीं है, उल्टा है। बाकी तुम कैसे भी याद रख सकते हो, क्योंकि कंफ्यूज करोगे कॉपर प्लस टिन और कॉपर प्लस जिंक में कंफ्यूज करते हो, तो इसको बाबू ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट थीम है। ये क्वेश्चन तुम इसको अप्रिशिएट कर पा रहे हो, इसलिए अप्रिशिएट नहीं कर पा रहे होगे कि सिक्सटी नाइन्थ BPSC में तुम जाकर देखना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पलट के देखो, अंधा की तरह मत पढ़ो, है ना, कि सर साइंस बहुत हार्ड है, हार्ड है नहीं है साइंस उतना हार्ड जितना इसको तुम हवा बना के रखे हो। तुम देखो पिछली बार लैब ग्रोन डायमंड के बारे में क्वेश्चन पूछा है कि नहीं। जो भी लोग इसको सही कर दिया है, वीडियो को पॉज करो, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट लो। अगर तुम सही कर दिए हो तो कोई आदमी तुमको 25 प्लस क्वेश्चन सही करने से नहीं रोक पाएगा। इसका मतलब कि तुम स्मार्टली पढ़ रहे हो, अच्छे से पढ़ रहे हो। इसका करेक्ट आंसर प्योर कार्बन है। हमने ही इस क्वेश्चन को फ्रेम किया है, इसके पीछे एक ऑब्जेक्टिव है। क्यों फ्रेम किया है, क्यों फ्रेम किया है? क्योंकि भाई इस टॉपिक पर पूछा गया है और इसका आने का चांस बढ़ जाता है, तो इसलिए बाबू इसको ध्यान से तुम करना है ना। अब देखो, पहले हम लोग डायमंड के बारे में पढ़ते हैं। What is diamond? Diamond इतना तो आपको पता होगा कि diamond is the hardest known substance, सबसे हार्ड सब्सटेंस है। Is diamond a good conductor of the heat? Is diamond a bad conductor of the electricity? Diamond is a good conductor of the heat, but it is a bad conductor of the electricity. What about mica? Mica is a good conductor of the heat, but it is a bad conductor of the electricity. What about silver? Silver is a good conductor of the heat, it is a good conductor of the electricity. तो भैया ऐसे हम कितना चीज का याद रखेंगे कि कौन चीज good conductor of the heat है, कौन चीज bad conductor of the electricity है। बट एक चीज हमको बहुत स्पष्ट दिख रहा है कि सब अच्छा कंडक्टर ऑफ द हीट है। इट मींस कुछ तो एक सिमेट्रिकल चीज चल रहा है जो हमको पता होना चाहिए। ऐसे हम कितना रटेंगे भैया, रट ही नहीं सकते हैं। देखो इलेक्ट्रिसिटी का कोई अच्छा कंडक्टर है कि नहीं है वो कौन डिटरमाइन करेगा? वो इलेक्ट्रॉन की संख्या डिटरमाइन करेगा। अगर उसके पास इलेक्ट्रॉन्स फ्री हैं, that will be a good conductor of the electricity. The diamond doesn't have a free electron, hence it is a bad conductor of the electricity. Mica is not having electron. Why it is not having electron? Because it is a non-metal. और नॉन मेटल के पास इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं होता है। इलेक्ट्रॉन होता है फ्री जब नहीं है तो it is a bad conductor of the electricity. What about this silver? Silver is having a free electron, hence it is a good conductor of the electricity. But there is a common feature among all the three कि सब अच्छा कंडक्टर ऑफ द हीट है। It means the heat has nothing to do with the electrons. It has nothing to do with the electrons. Electrons has everything to do with the electricity. पता नहीं तुम समझ समझा पा रहे हैं कि नहीं। इलेक्ट्रॉन अगर फ्री है तो इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर है कि नहीं है वो बताएगा, वो हीट के बारे में कुछ भी नहीं बताएगा। तो हीट के बारे में कौन बताएगा? आपका लैटिस अरेंजमेंट बताएगा। अगर भाई दो लैटिस, दो मॉलिक्यूल आपस में सटे हुए हैं तो हीट का ट्रांसफर हो रहा होगा। तो लैटिस अरेंजमेंट से हीट का ट्रांसफर होता है। Heat transfer has nothing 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 to do with the electrons. I hope I have made my point and clear. तो भाई अगर सटे सटे मॉलिक्यूल्स हैं तो उनमें ट्रांसफर होगा। हार्डेस्ट नोन सब्सटेंस है, मॉलिक्यूल सटा हुआ है, ट्रांसफर होगा। माइका के केस में मॉलिक्यूल सटा हुआ है, लैटिस अरेंजमेंट है, ट्रांसफर हो रहा होगा हीट का। सिल्वर में सटे हुए मॉलिक्यूल हैं, ट्रांसफर हो रहा होगा हीट का। तो हीट का इलेक्ट्रॉन्स के साथ कोई संदर्भ नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है। बस इसी चीज को हम बाबू आपको बताना चाहते थे। तो lab grown diamond pure carbon से बनता है, है ना। तो इस चीज को अगर तुमको पता है तो चीजें तुम्हारे लिए फिर बहुत आसान है, नहीं तो बाकी तुम देखना। अगला क्वेश्चन भी देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा फास्ट करते हैं ना। अच्छा ये बताओ, अभी एक कल आर्टिकल पढ़ रहे थे, कुछ तुम लोग भी बनाओ। जो अपना कॉन्स्टिट्यूशन का जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन है वो पार्लियामेंट में रखा हुआ है। प्रताप भानु मेहता का दो दिन पहले आर्टिकल पढ़ा था, उसमें था। तो वो जो केस में रखा हुआ है, जिस केस में रखा हुआ है, एक बार वीडियो पॉज करो और कमेंट करो। अपना जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है ना कॉन्स्टिट्यूशन का, ये संविधान है, तो इस केस में रखा हुआ है और इसमें गैस भरा हुआ है। वो गैस आर्गन भरा हुआ है, वो गैस हीलियम भरा हुआ है, वो गैस नियन भरा हुआ है, वो गैस नाइट्रोजन भरा हुआ है। कौन सा गैस भरा हुआ है बाबू? एक बार प्लीज़ वीडियो को पॉज करो और इसका कमेंट करो। हम रुके हुए हैं। जो अपना ओरिजिनल संविधान है वो एक गैस चैम्बर में रखा हुआ है पार्लियामेंट वाले बिल्डिंग में, वो कौन सा गैस उसमें भरा हुआ है? कमेंट करो। Option A, option B, option C, option D. अगर नहीं कमेंट करोगे तो यार हमसे भी उम्मीद बहुत मत करो, है ना, है ना। एक तरफा प्यार तो होता ही नहीं है, प्यार तो दोनों तरफ से होगा ना। तो एक तरफा प्यार कितना दिन चलेगा? तुम कमेंट भी नहीं करोगे, ओ माय गॉड मैं नहीं करूँगा, मैं बहुत एलीट क्राउड हूँ, तो कैसे होगा? इसका करेक्ट आंसर हीलियम है बाबू, है ना, क्योंकि नोबल है। तो हीलियम से क्या होता है कि जब गैस से इसका पैक रखते हो, अमेरिका के साथ इन्होंने एक एमओयू साइन किया था अमेरिकन यूनिवर्सिटी, क्योंकि अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में पहले क्या था ना कि वो लिनन कपड़ा में इन लोगों ने लपेट के रखा था, तो उसमें ब्लैक इंक से अपना संविधान बना हुआ है, तो ब्लैक इंक का ऑक्सीडेशन होता है तो फेड होने लगा था। पर अमेरिकन संविधान क्या है कि वो गैस चैम्बर में रखा हुआ, तो अमेरिकन यूनिवर्सिटी का कोई प्रोफेसर है उसने वो निजात किया था टेक्नोलॉजी। तो उसके तहत क्या है कि जब आप उसको सील करके रखते हैं ना तो वो ऑक्सीडेशन प्रोसेस डिलेड हो जाता है, तो इसलिए हीलियम से है। चूँकि बात याद आ गई, आर्टिकल का था, हम लोग के टॉपिक से रिलेटेड नहीं, पर चूँकि साइंस के टॉपिक से रिलेटेड है इसलिए हमने आपको बता दिया। अच्छा ये बताओ, जो बैलून होता है उसमें हाइड्रोजन भरा रहता है कि हीलियम भरा रहता है? उसमें भी हीलियम भरा रहता है, है ना। Helium is lighter than air, तो इसीलिए बैलून ऊपर उठने लगता है। तो तुम बोलोगे सर हाइड्रोजन भी तो लाइटर देन एयर है, तो हाइड्रोजन क्यों नहीं भर देते हैं? इसलिए नहीं भरते हैं क्योंकि हाइड्रोजन एक एक्सप्लोसिव है, अगर गलती से वहाँ पे माचिस लग गया उस बलून के साथ तो बम बन जाएगा, एक्सप्लोसिव सब्सटेंस है हाइड्रोजन, हीलियम एक्सप्लोसिव नहीं है। तो helium is lighter than air, hydrogen is lighter than air, पर जो बलून्स होता है उसमें हीलियम भरा होता है। क्यों? क्योंकि हीलियम रिएक्ट नहीं करता है, हाइड्रोजन रिएक्ट कर जाएगा। अगर माचिस का वहाँ पर तिल्ली अगर दिखा, लाइट का बल्ब का भी अगर हीट वहां पर मिला तो बम बन जाएगा, एक्सप्लोसिव बन जाएगा, इसलिए हाइड्रोजन नहीं होता है। तो ये चीज़ थोड़ा सा याद रखना। Which of the following is an example of a white meat? Correct answer is the chicken meat is an example of a white meat. क्यों भाई? चिकन उकन पसंद करने वाले लोग तुम लोग बताओ क्या होता है। अच्छा ये बताओ, जो कलर ऑफ द मीट होता है, तुम देखो तो एकदम टेंडर हो गया सर, ये हो गया मीट का कलर, ऐसा क्यों होता है मीट का कलर जी? जो मीट का कलर होता है, जो तुम देखते हो कि चिकन का लाल कलर है या मटन का लाल कलर है, वो किस पिगमेंट के कारण होता है? यही क्वेश्चन बना दे, फंस जाओगे। मायोग्लोबिन के कारण होता है।
पिगमेंट का नाम है मायोग्लोबिन। अगर मायोग्लोबिन का मात्रा ज़्यादा है, इफ इट इज मोर, तो उसको क्या तुमको मीट दिखेगा? लाल दिखेगा। इफ मायोग्लोबिन पिगमेंट का मात्रा कम है तो मीट कैसा दिखेगा आपको? वाइट दिखेगा। वाइट मीट का उदाहरण क्या है? चिकन वाइट मीट का उदाहरण है। रैबिट का भी बड़ा बढ़िया मीट बनता है, आह, एकदम मजा तुमको ला देगा। रैबिट का, टर्की मीट, ये सब क्या है? वाइट मीट का उदाहरण है। रेड मीट क्या होता है बाबू? मटन। देखो तुम शहर में जाओगे ना तो लोग बोलेगा भैया एक के जी मटन दे दीजिए, दूर से लड़की या लड़का खड़ा रहेगा, भैया एक के जी मटन दे दीजिए। पर हम लोग गांव देहात के आदमी क्या हैं, सीना, चाप और पूट, ये तीनों ना मिले तो फूट। बाकी सब मटन में कचड़ा है महाराज, उसमें फिर मटन कौन खाता है, फिर तो बच्चा लोग खाता है वो सब। सीना खाइए, आह, चाप, सीना और पूट, ये सब जो एरिया है मटन का, अगर बढ़िया से भुंजा जाए तो क्या ही कहना है। तो मटन रेड मीट का उदाहरण है, है ना। और आपको क्या रेड मीट का उदाहरण है बाबू? काऊ। मत खाया करो जी जो तुम लोग खाते हो ये सब, गाय, गाय माता है। काऊ, काफ, सीप, ठीक है। तो ये सब रेड मीट का उदाहरण, तो आपको पता होना चाहिए कि रेड मीट और वाइट मीट होता है। रेड मीट खाना क्यों आदमी को कम खाना चाहिए? रेड मीट खाने से यूरिक एसिड बढ़ता है। यूरिक एसिड बहुत हानिकारक है। किसके लिए बहुत हानिकारक है? ज्वाइंट के लिए बहुत हानिकारक है, इसीलिए रेड मीट खाने से मना किया जाता है क्योंकि यूरिक एसिड बढ़ता है बाबू, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। चलो, तुमको प्लांट न्यूट्रिशन और फोटोसिंथेसिस पता ही होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो तुम अपराध कर रहे हो, अच्छे से तैयारी नहीं कर रहे हो। पूछा है which one of the following is not a macronutrient. Macronutrient इसमें से कौन नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए ना। अच्छा ये बताओ प्लांट का ग्रोथ कैसे तुम मेजर करते हो? उसके लिए एक बाबू एक टूल बना, उसका नाम है क्रेस्कोग्राफ। जो क्रिस्कोग्राफ टूल है कौन बनाता है, जो प्लांट के ग्रोथ को मेजर करता है, उसका नाम है JC Bose. JC Bose crescograph tool बनाते हैं। देखो एक होता है मैक्रोन्यूट्रिएंट और एक होता है माइक्रो, जो कम मात्रा में हम लोग को जरूरत है। मैक्रोन्यूट्रिएंट क्या है? कार्बन में, कार्बन सॉइल में है कि नहीं, नाइट्रोजन मैक्रोन्यूट्रिएंट है, हाइड्रोजन मैक्रोन्यूट्रिएंट है, नाइट्रोजन मैक्रोन्यूट्रिएंट है, पोटेशियम मैक्रोन्यूट्रिएंट है, कैल्शियम माइक्रोन्यूट्रिएंट है, मैग्नीशियम माइक्रो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स है, मेजर न्यूट्रिएंट्स है। मैग्नीशियम क्यों मैक्रोन्यूट्रिएंट है बाबू? क्योंकि क्लोरोफिल जो होता है उसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट मैग्नीशियम है। पोटेशियम क्यों मैक्रोन्यूट्रिएंट है बाबू? क्योंकि जो स्टोमाटा होता है उसका ओपनिंग और क्लोजिंग, कब ओपन करेगा कब क्लोज करेगा वो पोटेशियम कंट्रोल करता है। नाइट्रोजन क्यों है? अगर तुम फॉस्फोरस, आपके फॉस्फोरस भी एक मैक्रोन्यूट्रिएंट है, अगर आपके सॉइल में फॉस्फोरस की कमी है तो आप कुछ कुछ देखना कि जो लीफ होता है वो लाल हो जाता है, तो reddening of leaf is because of the डेफिशिएंसी ऑफ फास्फोरस। अगर नाइट्रोजन कम है तो आप देखते हैं कि प्लांट में एक रोग हो जाता है, उस रोग का नाम है क्लोरोसिस। क्लोरोसिस मतलब क्या होता है? लेस क्लोरोफिल। जब लेस क्लोरोफिल क्या होगा तो फोटोसिंथेसिस कम। जब फोटोसिंथेसिस कम मतलब खाना कम बना रहा है प्लांट, इसका मतलब ग्रोथ क्या होगा? स्टंटेड ग्रोथ होगा। प्लांट को जितनी लंबाई मिलनी चाहिए उतना नहीं मिल पाएगा। तो इस तरह से थोड़ा सा तुम जानकारी रखोगे ना तो बहुत अच्छा से हो सकता है। तो माइक्रोन्यूट्रिएंट कौन है? माइक्रोन्यूट्रिएंट तुमको चित्कार मार मार के बताए हैं कि आयरन एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है, मैग्नीशियम सॉरी जिंक एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है, मैंगनीज एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है, मॉलिब्डेनम एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है, निकल एक माइक्रो माइक्रोन्यूट्रिएंट है। हमारा मेन फोकस आयरन पर रहता है क्योंकि हमको आपको लगता है कि आयरन जो है मैक्रोन्यूट्रिएंट है, पर आयरन माइक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है, माइक्रोन्यूट्रिएंट है। भाई फोटोसिंथेसिस एक बहुत इंपॉर्टेंट थीम है BPSC का, जरूर करना। एक क्वेश्चन का कमेंट सेक्शन में जवाब दो, अगर नहीं दोगे तो हमसे फिर उम्मीद मत करना। क्वेश्चन ये है कि जो फोटोसिंथेसिस होता है वो मैक्सिमम किस लाइट में होगा? फोटोसिंथेसिस जो है प्रकाश संश्लेषण मैक्सिमम किस लाइट में होगा? पहला ऑप्शन है ग्रीन लाइट, दूसरा ऑप्शन है रेड लाइट, तीसरा ऑप्शन है वॉयलेट लाइट और तीसरा ऑप्शन है ब्लू लाइट। प्रकाश संश्लेषण सबसे ज्यादा किस लाइट में होगा? ठीक है, ग्रीन में, वॉयलेट में, ब्लू में और रेड में। कमेंट करो, नहीं करोगे तो फिर उम्मीद मत हमसे करो। तो बाबू मैक्रोन्यूट्रिएंट और प्लांट न्यूट्रिशन एक इंपॉर्टेंट थीम थीम है, कर लीजिएगा आप। Choose the incorrect statement. Incorrect statement कौन है? आपको कंपोस्ट के बारे में पता है कि नहीं, वर्मी कंपोस्ट के बारे में पता है कि नहीं, इसलिए क्वेश्चन को फ्रेम किया गया है। देखो, the mass developed after the rotting of the organic matter is called as the compost. यही तो कंपोस्ट है, कंपोस्ट है यार। तुम जो ऑर्गेनिक मैटर उसको छोड़ देते हो तुमको कंपोस्ट मिल जाता है। Vermi compost is developed using the earthworms. हाँ यार, अर्थवर्म्स को तुम रख दो, उसको गोबर वोबर डाल दो और पानी वानी डालते रहो, अर्थवर्म जो उस, उसको खाना समझ के खाएगा और जो एक्सक्रीट करेगा वही तुम्हारा वर्मी कंपोस्ट होता है। On an average vermi compost contain three percent nitrogen, one percent phosphorus and one point five percent potassium. इस डेटा को आपको याद रखना चाहिए, ये भी स्टेटमेंट सही है। Iron, manganese, copper, zinc, boron, molybdenum are the macronutrient नहीं, माइक्रोन्यूट्रिएंट है। हम इसलिए इस क्वेश्चन को दोबारा बाबू पूछे हैं क्योंकि फिर से बोल रहे हैं कि प्लांट न्यूट्रिशन एक इंपॉर्टेंट थीम है। जाइलम क्या है आपको पता होना चाहिए, फ्लोएम क्या है आपको पता होना चाहिए, नहीं पता होगा तो आपको दिक्कत है। मैक्रोन्यूट्रिएंट क्या होना चाहिए आपको पता होना चाहिए, फोटोसिंथेसिस कैसे होता है, डार्क में होता है कि एब्सेंस ऑफ द लाइट में होता है, आपको पता होना चाहिए। सब बता रखे, एक बार प्लीज इसको रिवाइज करिएगा।
जो भी लड़का क्वेश्चन नंबर चौदह को सही कर दिया है, इसका मतलब तुम स्मार्ट हो, कोई दिक्कत तुमको साइंस में नहीं होना चाहिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, इसमें जानबूझ के हम क्वार्क क्यूबिट वगैरह डाले हैं तुमको कंफ्यूज करने के लिए। भाई तुम एक बचपन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन का कंसेप्ट पढ़े होगे ना जी, जो आउटर सेल में जो इलेक्ट्रॉन्स होता है वही आपके रिएक्टिविटी को डिफाइन करता है। आप आउटर सेल को स्टेबलाइज करने के लिए कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं, वो इलेक्ट्रॉन खींचता है या इलेक्ट्रॉन देता है। अगर इलेक्ट्रॉन अगर सात है तो इलेक्ट्रॉन को एक और वो एक्सेप्ट कर लेगा, या देगा या लेगा, यही तो कर सकता है। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो डिटरमाइन करता है एलिमेंट की रिएक्टिविटी को। तो इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि the chemical properties of the elements are generally determined by the number of the electrons. इस क्वेश्चन को जो भी लोग सही कर रहे हो तुम लोग आउटस्टैंडिंग हो, अपने आप को धन्यवाद दो। This tissue smoothens the bone surface. ये डायरेक्टली बाबू एनसीईआरटी से क्वेश्चन उठाए हैं, एक्सप्लेनेशन जाकर देख लेना, वर्ड बाय वर्ड एनसीईआरटी से इसको उठाए हैं। This tissue smoothens the bone surface at the joints and is also present in the ear, nose, larynx, trachea. Which tissue is being talked about? आपको <coughs> सॉरी लिगामेंट पता होना चाहिए, कार्टिलेज पता होना चाहिए, टेंडन्स पता होना चाहिए, एपिथेलियल टिश्यू पता होना चाहिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट थीम है बाबू, इसको प्लीज ध्यान रखना। देखो लिगामेंट क्या होता है, आदमी बोलता है कि लिगामेंट इंजरी हो गया, तो लिगामेंट्स बोन को बोन से कनेक्ट करता है, ठीक है। टेंडन्स क्या कनेक्ट करता है, टेंडन्स या टेंडॉन्स जो भी बोलो, it connect the bones to the muscle. Please देखो ये एक इंपॉर्टेंट थीम है, इससे ज़्यादा आपको जरूरत नहीं पड़ेगा। Bones to M U S C L E muscle. और कार्टिलेज क्या करता है, जो कान में आपका बना रहता है, ट्रैकिया में बना होता है, नोज जो रहता है, वो सब कार्टिलेज से बना होता है। तो प्लीज़ इसको ध्यान रखिएगा। देखो हम और भी आगे डिस्कस करना चाहते हैं और भी क्वेश्चंस को लेकर, पर तुम हमको कमेंट सेक्शन में बताओ कि ऐसा वीडियो तुमको पसंद आ रहा है कि नहीं। पता नहीं तो हमको तो नहीं पता है ना कि तुमको पसंद आ रहा है कि नहीं। अगर आप चाहते हैं कि सर ऐसा साइंस का और वीडियो लाइए और क्वेश्चंस लेकर आइए और इसी तरह से डिस्कस करिए, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि वी नीड मोर वीडियोज़, तो हमें भी पता हो कि ठीक है आपको पसंद आ रहा है, नहीं तो हम भी अपना समय क्यों ख़राब करेंगे, है ना। आगे भी क्वेश्चन हम अब आगे डिस्कस करेंगे, आपके कमेंट्स को देख करके आपको अगर अच्छा लगता होगा तो डिस्कस करेंगे, नहीं तो फिर इसको डिस्कस करने का कोई मतलब बाबू नहीं रहेगा। ठीक है, तो कमेंट में बताइए, हम आगे आपको वीडियो लेकर आ जाएंगे। Signing off for the day, Rohit.